Failed it to this extent.
Can't believe the world abandoned Afghanistan.
Guys, आपका स्वागत है peepoye पे और इस वीडियो में, जो कि वीडियो है इस टॉपिक पे पहला इस चैनल पे, जो कि है Afghanistan invasion बाय Taliban. बहुत लोग इस पे चर्चा कर रहे हैं। इन्वेजन के दौरान Afghanistan में तो खौफ फैल ही रहा है, साथ ही में पूरी दुनिया, सोशल मीडिया पे हर कोई, चाहे न्यूज चैनल हो, चाहे मीडिया चैनल हो, चाहे यूट्यूब चैनल हो, चाहे घरों में लोग, सभी बात कर रहे हैं कि क्या होगा, ये कैसे हो गया, क्या फर्क पड़ेगा इससे इंडिया को। तो geopolitical व्यू तो बहुत लोग दे रहे हैं, बहुत लोग चर्चा कर रहे हैं, पर जो चर्चा नहीं हो रही वो एक और बहुत इंपॉर्टेंट मुद्दा, गमगीन करने वाला मुद्दा है, वो है इस देश में औरतें, महिलाएं, लड़कियों के साथ क्या होगा। And this video will be about 10 shocking facts about the state of women under Taliban rule, जो कि फिर से होगा अगर हम लोगों ने कुछ भी नहीं बोला इस मामले में। वहां रहने में महसूस क्या होता है, what is it like to be in Afghanistan if you are a female gender, if you are a woman. क्यों ऐसा है कि जिस देश में महिलाएं बहुत ज्यादा मॉडर्न हुआ करती थी, इंडिया से भी ज्यादा, वहां अब ऐसा हो चला जो आप तस्वीरों में देख रहे हैं। और अगर सही टाइम पे हमने आवाज नहीं उठाई एज अ ग्लोबल यूनिट और बस हम geopolitics की चर्चा करते रह गए, तो एक बहुत बड़ा वर्ग हमारी सोसाइटी का एक बहुत बड़े एरिया में कहीं ना कहीं धकेल दिया जाएगा, एक दशक ही नहीं, एक सेंचुरी पीछे। इस डिजिटल युग में, इस सोशल मीडिया के युग में क्या ये सही है, या हम लोग, आप और मैं, कुछ ना कुछ चेंज कर सकते हैं? चलिए देखते हैं इस वीडियो में। And also I am gonna talk about one of the pseudo intellectual, pseudo feminist madam, जिन्होंने कुछ टिप्पणी करी है Taliban में जो टेरर है उसको हमारे देश से कंपेयर किया है, उनके बारे में भी चर्चा करेंगे। देखते रहिए वीडियो, लेट्स गो। गाइस, अगर आप एक लड़की हैं, महिला हैं, औरत हैं, Taliban के रूल में आपके साथ क्या व्यवहार होता है? चाहे इन 2021 आफ्टर द invasion Taliban का जो पीआर है, Taliban के जो स्पोक्स पर्सन, वो कुछ भी क्लेम कर रहे हो कि वो Women's Rights के बारे में बात करना चाहते हैं, पर it's very important to see कैसा था 96 और 2001 के बीच में जब Taliban rule कर रहा था Afghanistan में, तो लड़कियों के साथ क्या होता था, what was it like to be a woman. चलिए देखते हैं। 10 Shocking Facts आप सबके सामने शेयर करूंगा कि what is it like to be a woman when Taliban rules Afghanistan. Education, जो कि एक फंडामेंटल फाउंडेशन है, एक बच्चा जो बढ़ रहा है, ग्रो हो रहा है, उसके दिमाग को विकसित करने के लिए उसको बैन कर दिया जाता है Taliban rule में। अगर एक लड़की 8 साल से ऊपर है तो उसको पढ़ने की इजाजत नहीं, और उससे पहले भी कोएड की इजाजत नहीं, यूनिवर्सिटी तो छोड़िए, स्कूल भी नहीं ज्वाइन कर सकती हैं लड़कियां, और लड़कों के साथ तो बिल्कुल नहीं पढ़ सकती।
और बिलीफ सिस्टम कहें तो माशाअल्लाह, ये लड़कियां अपने ग्रुप में फीमेल्स फ्रेंड्स से बात नहीं कर सकती अपने घर के बाहर, और 12 साल से ऊपर हैं तो कोई भी मेल जो आपके घर का नहीं है उससे आप बात नहीं कर सकती, इंटरेक्ट नहीं कर सकती। वाओ, आपको काम करने की भी इजाजत नहीं थी। और ये ना कुछ ऐसे होता है कि पहले पहले तो बोलते हैं ये लोग कि हाँ आप ये काम कर सकते हैं, वो काम कर सकते हैं, गवर्नमेंट के डिपार्टमेंट में काम कर सकते हैं, पर धीरे धीरे क्योंकि जो थॉट है टॉप टू बॉटम वो बहुत बायस्ड होता है, तो कहीं ना कहीं उसको बेसिस बना के बुली करा जाता है, हरास किया जाता है, एक्सप्लॉइट किया जाता है लड़कियों को। और अगर आपका हस्बैंड या आपके घर परिवार में लोग बहुत ज्यादा अंडरस्टैंडिंग नहीं है, बहुत ज्यादा लविंग और केयरिंग नहीं है, तो फिर डॉक्टर, इंजीनियर, बिजनेसमैन ये सब कुछ तो भूल ही जाइए। आपकी जिंदगी एक चूल्हे के साथ और बच्चों की देख रेख में ही बीत जाती है, घर के रख रखाव में ही बीत जाती है। सबसे इंटरेस्टिंग ये है कि चाहे आप शादियां जितनी भी करो, कितनी भी शादियां करो, कितने भी बच्चे पैदा करो, पर अपनी ब्यूटी को दिखाने का आपको हक नहीं है, मेकअप करने का आपको हक नहीं है। आपकी शक्ल ना दिख जाए किसी को, आपकी बॉडी ना दिख जाए, आपने अपनी ब्यूटी नहीं दिखा सकती, कहीं कोई अट्रैक्ट ना हो जाए आपसे और आप पे बुरी नजर ना डाल दे। <laughs> वो बुरी नजर डालने वालों पे कोई सवाल नहीं, पर सारी लड़कियां, सारी औरतें, सारी फीमेल्स, उनको अपने पूरे बदन को बुरखे से ढकना पड़ता है, हिजाब करना पड़ता है। You won't even believe, वो संगीत जो आपको चैन देता है, सुकून देता है, वो भी प्ले करना अलाउड नहीं है लड़कियों को Taliban के रूल के अंडर या शरिया लॉ के अंडर बोल लें। इनफैक्ट, इनफैक्ट अगर आप महिला हैं तो आप बहुत तेज नहीं बोल सकती, इतनी तेज नहीं बोल सकती कहीं कोई स्ट्रेंजर ना सुन ले, राह चलता हुआ कोई राहगीर आपकी बात ना सुन ले, तो आपको धीरे बोलना होता है। आप हील्स नहीं पहन सकती, कहीं आपके कदमों की आहट किसी स्ट्रेंजर को ना सुनाई दे जाए। Now this is really extreme, isn't it? And I am 100% sure that you didn't know about it. That's why it is very important to bring this out. Filming और display of women images is not allowed. और तभी जितने भी सलून्स हैं उस पर जितनी भी इमेजेस थी उन पर भी सफ़ेद पेंट हो रहा था। जैसे ही Taliban ने इन्वेड किया Afghanistan को, they can not even walk out alone और with a female, they have to have a male companion if they have to go out.
The terror outfit forbids girls an education and women the right to work. Now, they could not travel outside of their home unaccompanied by a male relative. The ideology ended up hitting Afghan women the most.
और ऑब्वियसली शादी अपनी मर्जी से कैसे करेंगी, क्योंकि अपनी मर्जी पे आएंगी तो फिर ऐसे पति से शादी क्यों करेंगे जिसकी ऑलरेडी मल्टीपल मैरिजेस हो रखी हैं। तो ऑब्वियसली अगर ये रूल इंप्लीमेंट करना है कि मल्टीपल मैरिजेस लोग कर सकें, तो ऑब्वियसली आपको तो मुंह खोलने की इजाजत होगी ही नहीं ना। तो ये सब कुछ होता है गाइज एक्सट्रीम Taliban rule में, और ये देखा गया है 96 2001 के बीच में भी। And guys, while urban areas like Kabul और other cities which are more modern than others, जहाँ जहाँ ज़्यादा लोग हैं, ज़्यादा बिजनेसमैन हैं, चाहे ज़्यादा एम्बेसडर्स हैं, जहाँ ज़्यादा एनआरआईज हैं, वहाँ शायद इतना एक्सट्रीमिज्म नहीं देखने को मिलेगा, but pockets in rural areas आपको ज़रूर देखेंगे। क्योंकि जब सोच इतनी रूढ़वादी होती है तो उसका जो खामियाजा है वो ऐसी जगहों पे बहुत ज़्यादा भुगतना पड़ता है जहाँ आपको आवाज़ उठाने की इजाज़त नहीं होती, जहां आपकी आवाज़ दबाना बहुत ईजी होता। तो many girls and women have shared their experience over a period of time.
I have never, never Felt it to this extent helpless, hopeless, disappointed, poor and miserable in my life. All our 20 years achievement maybe just go away in blinks of few days.
I can't believe the world abandoned Afghanistan. <laughs> Our friends are gonna get killed. They're gonna kill us. Our women are not gonna have any more rights.
مادرم مرا برده بود آیسکریم خانه و مادرم به خاطر از اینکه به چند لحظه روی خود مادرم لچ کرده بود طالبا به شلاق می‌زدن که خودت چرا روی تلچ کردی؟ و او حس بیچارگی و او حس حقارت را که من در او زمان داشتم گرچه خیلی خرد بودم طفل بودم فراموش نمی‌کنم.
शुरू शुरू में तो बहुत सब कुछ ठीक होता है, पर बाद में अलग ही तरह का ऑपरेशन और सप्रेशन होना शुरू हो जाता है। और गाइस यही मुझे लगता है ऐसा होगा अगर आज हमने इस बात पे चैलेंज नहीं किया जो Taliban गवर्नमेंट बनने जा रही है। और यहाँ बहुत इंपॉर्टेंट यूएन का दखल देना और ऐसी कंट्रीज को बॉयकॉट करना जो Taliban का साथ दे रही हैं। तो जो Taliban के साथ है कुछ कंट्रीज, उनसे भी सवाल पूछने चाहिए कि क्या आप सपोर्ट कर रहे हो, इसका मतलब आप इस चीज को भी सपोर्ट कर रहे हो या आप कंडेम करते हो इस चीज को? क्या आपने उनसे ये बात करी है, क्या वो इस चीज से अग्री करते हैं और तब आप सपोर्ट दे रहे हो, या आप अपने geopolitics के कारण, अपनी इन्फ्लुएंस को बढ़ाने के कारण खुला और अंधा सपोर्ट दे रहे हैं? क्योंकि हमने देखा है जो सुपर पावर्स हैं, चाहे वो रूस हो एक टाइम पे, चाहे वो यूएसए हो, चाहे आप चाइना हो, सब लोग अपना इन्फ्लुएंस बढ़ाने के चक्कर में टेररिज्म को प्रमोट करते हैं, फंड करते हैं। और वो भी तब जब डिजिटल एज में हमारे पास फ्रीडम स्पीच है, हमारा एक एक कहा हुआ शब्द, हमारा एक एक करा हुआ ट्वीट हजारों लोग पढ़ते हैं, लाखों लोग पढ़ सकते हैं, तब भी क्यों हम चुप बैठे हैं फिर? और चाहे Taliban के स्पोक्स पर्सन कितना भी क्लेम कर रहे हों कि वो, वो तो बुरखा मैंडेटरी नहीं रखेंगे, जो, जो चीज़ शरिया में अलाउड है वो, वो अलाउड करेंगे, पर क्या आपको लगता है आप बिलीव कर सकते हो इन चीज़ों पे कि ये इंप्लीमेंट कैसे होगा, वो भी रूरल एरियाज में जहां लोगों की आवाज़ तक आगे नहीं पहुंच पाती? और वो भी वो लोगों को आप बिलीव करेंगे जो फ्रीली एल्डरली वुमेन, छोटे बच्चों पे ओपन गन फायर कर रहे हैं, एक फ्रीडम ऑफ स्पीच को दबाने की कोशिश कर रहे हैं। और इतना ही उन पर ट्रस्ट होता तो क्यों वहां के सिविलियंस ऐसे ऐसे भागने की कोशिश करेंगे? लोग अपने देश को बहुत प्यार करते हैं, फिर क्यों ऐसे सिविलियंस अपना देश छोड़ना चाह रहे हैं और ऐसे भाग रहे हैं, ऐसी दहशत फैली हुई है जब Taliban पे इतना भरोसा हो तो क्यों ये कंट्रीज Taliban को सपोर्ट करेंगे और क्यों हम जैसे लोग डिजिटल युग में Twitter पे, सोशल मीडिया पे इन कंट्रीज से सवाल नहीं पूछ रहे कि क्यों ये सपोर्ट मिल रहा है Taliban को? And this is not only USA's responsibility, it is the responsibility of every country and every citizen of those countries. ये geopolitical मुद्दा तो है ही, एक सोशल मुद्दा भी है जिसके कारण एवरी feminist, मैन और a woman, should raise their voice against this, because इसका खामियाजा बहुत सारी औरतों को भुगतना पड़ सकता है आगे चल के। और क्या इस प्रोग्रेसिव वर्ल्ड में हम ये बैठ के देखते रहें, वहां की लड़कियों को हैरस, बुली, एक्सप्लॉइट होते हुए देखते रहेंगे? पर क्या सरप्राइजिंग बात यह है, जब आप ये तस्वीरें देखेंगे जो आपकी स्क्रीन पे है, एक जमाना ऐसे भी था नाइनटीन सिक्सटीज सेवेंटीज में जब ये देश बहुत मॉडर्न हो चला था। In fact India of that time उससे भी कई ज्यादा मॉडर्न था।
आप इनका पहनावा देखिए, coed education was there, they used to wear clothes freely, they used to work, they had the voting right, they had all the rights like any other progressing country. पर फिर कुछ धर्म के ठेकेदारों ने और फिर कुछ सुपर पावर्स ने अपने इन्फ्लुएंस के चलते कि हमारा इन्फ्लुएंस, हमारा दबदबा रहे, उन्होंने अपनी वॉर के चलते, अपनी कोल्ड वॉर के चलते इस देश को दशकों ही नहीं एक सेंचुरी पीछे धकेल दिया। एक मॉडर्न देश की हालत ये कर दी, बद से बदतर कर दी। और ये फिर हो सकता है अगर हम आज अपनी आवाज नहीं उठाते तो। और इमेजिन, इन चीजों के बारे में बात करने के बजाय जो स्टेट ऑफ वुमेन है Afghanistan में Taliban के रूल के अंडर, जो अब हो सकती है फिर से, उसके बारे में बात करने के बजाय, geopolitical मुद्दे पे बात करने के बजाय, कुछ ऐसे ही लोग जो सूडो इंटेलेक्चुअल हैं, जो सूडो feminist हैं, जो अपने इन्फ्लुएंस को यूज करते हैं, और ऐसे ही एक सूडो इंटेलेक्चुअल हैं जिन्होंने इस ट्रेजिक इवेंट को भी यूज किया अपनी पर्सनल हेट्रेड के लिए, Swara Bhasker. उन्होंने Taliban टेरर को हिंदुत्व टेरर्स के साथ कंपेयर किया और बोला कि अरे बड़ा Taliban टेरर के अगेंस्ट बोल रहे हो आप लोग, हिंदुत्व टेरर के बारे में कोई बात नहीं कर रहा, ऐसा कैसे? इस वक्त जब आपको बात करना चाहिए उन महिलाओं की सुरक्षा के लिए, इस वक्त जब आपको बात करना चाहिए उन लोगों के लिए जो वहां से निकलने के लिए कुछ भी कर रहे हैं, दहशत में हैं, आप कंपेयर कर रही हैं Taliban टेरर को हिंदुत्व टेरर से। मेरे कुछ सवाल हैं आपसे, क्या इंडिया में हिंदुत्व आइडियोलॉजी के चलते क्या हमने लड़कियों की एजुकेशन रोकी है? क्या हमने लड़कियों का मेकअप करना बंद किया है? क्या उनका काम करना बंद किया है? क्या वो हिंदुत्व आइडियोलॉजी के चलते हुआ है? अगर कुछ पॉकेट्स में हो रहा है, इसका मतलब ये नहीं है government has implemented it, but यहां गवर्नमेंट जो Taliban की है वो इन्फोर्स करेगी ये सब चीजें, वो ये चीजें करती आई है। और ऐसा ही होता तो इंडिया छोड़ के ऐसे लोग क्यों नहीं भाग रहे जैसे Afghanistan से भाग रहे हैं? और अगर ऐसा ही होता तो क्या आप ऐसा ट्वीट इस वक्त पे, इस सेंसिटिव टाइम पे करती Twitter पे? अरे लड़कियों को तो बात करना ही किसी से अलाउड नहीं है, आप यहाँ Twitter पे कुछ भी बक रही हैं बस अपनी पर्सनल हेट्रेड के कारण, अपने पर्सनल बायस के कारण। वी मे लाइक और dislike a party, we may like और डिसलाइक एन आइडियोलॉजी, पर उसका मतलब ये नहीं है किसी भी ट्रेजिक और सेंसिटिव इवेंट के दौरान हम उस चीज को, उस कार्ड को यूज करना शुरू कर दें और अपनी हेट्रेड निकालने के लिए कोई भी कंपैरिजन ला के रख दें लोगों के सामने। It's not about the terror, it's about invading, it's about the president of a nation running away, fleeing because he didn't have any other option left. And it's not the terror, it's the state of war जिसमें हजारों लोगों की जानें गई हैं। और यहां इन हजारों लोगों की लाशों पे हम अपनी पर्सनल बायस और अपनी पर्सनल हेट्रेड निकाल रहे हैं। शर्म आनी चाहिए आपको। ऐसा ही होता तो हमारे देश में ना बिगेस्ट सुपरस्टार्स खान्स नहीं होते। आप ऐसी बकवास Twitter पे नहीं कर रही होती। आपने किसी को यहाँ, किसी भी इंसान को, किसी भी ग्रुप और किसी भी आइडियोलॉजी के इंसान को यहाँ गन रख के जीप में घूमते फिरते देखा है क्या? इस कंपैरिजन का बेस क्या है? <laughs> Swara ट्वीट इज लाइक किसी दूर के देश में उनके जंगलों में आग लग रही हो और हम यहाँ बोल रहे हो कि भाई लकड़ी तो हमारी भी महंगी है, पहले इसके दाम कम करो, उन जंगलों की बाद में सोचना।
तो गाइज अगर आपको भी ये सवाल पूछने हैं तो मेरा आप ट्वीट रीट्वीट कर सकते हैं। अगर आपको इस वीडियो को सपोर्ट करना है तो इस ट्वीट को आप रीट्वीट कर सकते हैं और पूछ सकते हैं उन सारे देशों से, उन सारे इंटेलेक्चुअल्स से, उन सारे feminist से कि वो चुप बैठे क्यों हैं, क्यों वो Taliban के स्पोक्स पर्सन की धज्जियां नहीं उड़ा रहे सोशल मीडिया पे, क्यों ये मुद्दा यूएन में सबसे बड़ा मुद्दा नहीं है, क्यों सारे देश बॉयकॉट नहीं कर पाते Taliban पे, स्टेट ऑफ वुमेन पे, और ऐसे लोग जो कुछ ऐसे ट्वीट कर जाते हैं और पतली गली से निकल लेते हैं। क्या होना चाहिए इनके साथ, जरूर बताइएगा। मैं आपके comments की वेट करूंगा। Guys if you think our work, our videos provide value, तो आप हमें सपोर्ट कर सकते हैं, आप हमारी मेंबरशिप ज्वाइन कर सकते हैं। और आप अगर मेरे साथ इस चेंज को आगे लेकर जाना चाहते हैं और सही मुद्दों पे अपनी आवाज़ उठाना चाहते हैं तो आप बन सकते हैं मेरे साथ हमारी कम्युनिटी के चेंज लीडर। हमारा डिस्कॉर्ड ज्वाइन करके इस कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपकी इस पूरे मामले पे क्या प्रतिक्रिया है। आपको क्या लगता है Swara Bhasker यहाँ ठीक हैं या गलत हैं? क्या ऐसे tweets करने की इजाज़त होनी चाहिए या नहीं? क्या हमें सबको मिलके, इंडिया को ही नहीं सारे देशों को और सारे लोगों को, ट्रू इंटेलेक्चुअल्स को, ट्रू चेंज लीडर्स को क्या साथ में खड़ा होकर चैलेंज नहीं करना चाहिए इन स्पोक्स पर्सन्स को, Taliban के जो कुछ भी बोल रहे हैं? क्या हमें Afghanistan में जो महिलाएं हैं, जो वहां के लोग हैं, उनकी राइट्स प्रोटेक्ट करने के लिए क्या मुद्दे नहीं उठाना चाहिए? क्या यूएन पे प्रेशर नहीं डालना चाहिए? क्या सारे देशों को मिलके इस Taliban के रूल को बॉयकॉट नहीं करना चाहिए? आपको क्या लगता है, आपके क्या सुझाव हैं, बताइएगा अपने comments में। If you want my opinion on the similar topics, you can follow me on Instagram, you can DM me और email me at hello at the rate peepoye dot com. अगर आपको जाननी है रियल टाइम अपडेट्स तो आप मुझे फॉलो कर सकते हैं Instagram पे। आप शेयर कर सकते हैं कि क्या कंटेंट आप चाहते हैं इस प्लेटफॉर्म पे। और guys, I am doing a live on Instagram tomorrow, तो मैं मिलूंगा आपको ऑन द अदर साइड। ऐसे वीडियोस में लाता रहूंगा। तब तक के लिए शब्बा खैर, खुदा हाफिज़, सत श्री अकाल, राम राम, cheers and goodbye.